अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my channel Amy's Good Life। मैं amrinali आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मुहर्रम स्पेशल qubooli की रेसिपी। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। ये है उबली हुई चने की दाल सौ ग्राम, दो मीडियम साइज़ की तली हुई प्याज, लाल मिर्च थ्री टीस्पून, नमक टू टीस्पून, हल्दी हाफ टी स्पून, गरम मसाला वन टीस्पून, दालचीनी के दो टुकड़े, इलायची चार से पाँच, लौंग चार से पाँच और शाही ज़ीरा वन टीस्पून। ये है अखनी के लिए और ये है अधन के लिए। नमक फोर टीस्पून और दालचीनी, इलायची, शाही ज़ीरा, लौंग है। अब हम एक भगोने में वन कप ऑयल ऐड करेंगे और जैसे ही तेल गरम हो जाए इसमें हम थ्री टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे हाई फ्लेम पर एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। यह है दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर। अदरक लहसुन अच्छे से पक चुका है, इसमें हम सारे मसाले ऐड कर देंगे और इसे भी एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे। और इसके बाद इसमें हम कटे हुए टमाटर ऐड कर देंगे और अच्छे से मिला देंगे और इसे चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे ताकि टमाटर अच्छे से गल जाए। यह है अधन का डेढ़ लीटर पानी। इसमें हम सारे साबित मसाले ऐड कर देंगे, शाही ज़ीरा, लौंग, इलायची, दालचीनी और नमक, और इसे ढककर दस मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पका लेंगे। यहाँ पर टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। इसमें हम दही ऐड करेंगे, फेंटा हुआ दो सौ ग्राम, और दही को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम उबले हुए चने की दाल ऐड कर देंगे और साथ ही में इसमें मुट्ठी भर हरा धनिया, पुदीना और दो हरी मिर्च ऐड कर देंगे और इसे हाई फ्लेम पर छः मिनट के लिए पका लेंगे और अखनी हमारी पक जाएगी, क्योंकि ऑलरेडी चना की दाल गली हुई है इसलिए छः मिनट में पक जाएगी। यह है भीगे हुए बासमती चावल चार सौ ग्राम। अखनी हमारी रेडी है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। यहाँ पर अधन का पानी भी बिल्कुल रेडी है। अब इसमें हम फटाफट से भीगे हुए चावल ऐड कर देंगे और चावल को पाँच छः छः मिनट के लिए पका लेंगे। अखनी में हम मुट्ठी भर तली हुई प्याज ऐड कर देंगे हाथों से क्रश करके और अच्छे से मिला देंगे और साइड में रख देंगे। हमारे चावल बनकर बिल्कुल रेडी है। अब इसे हम निथार लेंगे।
मैंने चावल को निथाल लिया है और इस तरह से एक लेयर में रख दिया है इसे। इसके बाद इसमें हम अखनी डाल देंगे चने के दाल की, और उसके बाद ऊपर से एक और लेयर चावल का डाल देंगे। उसके बाद इसमें हम तली हुई प्याज ऐड करेंगे, येलो फूड कलर ऐड करेंगे और साथ ही में इसमें घी ऐड करेंगे टू टेबलस्पून। और इसे हरा धनिया, पुदीना और हरी मिर्च डालकर इसे दम पे रख देंगे। पाँच मिनट के लिए इसे हाई फ्लेम पर पकाना है ढककर, और उसके बाद पंद्रह मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे। हमारी qubooli बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो ये थी हमारी आज की टेस्टी मुहर्रम स्पेशल qubooli की रेसिपी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करिए और हाँ, बाजू के बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। Thank you. अल्लाह हाफिज़।